हाय फ्रेंड, आज के इस वीडियो में हम calciquick d3 ड्रॉप के बारे में बात करने वाले हैं। ये ड्रॉप बहुत ही पॉपुलर विटामिन डी ड्रॉप है जो छोटे बच्चों को सबसे ज़्यादा डॉक्टर्स के द्वारा prescribe किया जाता है। इसलिए सबसे पहले जानते हैं कि विटामिन डी होता क्या है। विटामिन डी एक fat soluble विटामिन होता है जो कैल्शियम, मैग्नीशियम, फॉस्फेट और अदर बायोलॉजिकल प्रॉडक्ट को एब्जॉर्ब करता है। विटामिन डी एक नेचुरल विटामिन है जो प्राकृतिक स्रोत सूर्य की प्रकाश के माध्यम से उपलब्ध होता है। जब लाभदायक सूर्य की रोशनी हमारी त्वचा पर पड़ती है तो त्वचा में विटामिन डी का फॉर्मेशन होने लगता है। फिर बॉडी इसे एब्जॉर्ब कर लेती है और ब्लड के थ्रू पूरे बॉडी में सर्कुलेट हो जाता है। विटामिन डी कैल्शियम, फॉस्फेट और मैग्नीशियम इन तीनों के मेटाबॉलिज्म को कंट्रोल करता है। उनके एब्जॉर्प्शन, बॉडी में यूटिलाइजेशन, इन सभी को ये रेगुलेट करता है। विटामिन डी इम्यूनिटी को भी बूस्ट करता है। अब जानते हैं कि विटामिन डी ही बच्चों के लिए ज़रूरी क्यों होता है। जब एक बच्चा जन्म लेता है तो ऑलरेडी उस बच्चे में विटामिन डी की कमी होती है। इसके बाद बच्चा ब्रेस्ट फीड लेता है या मान लीजिए गाय, भैंस या फॉर्मुलेटेड फीड ले रहा होता है तो फॉर्मुलेटेड फीड के अलावा बाकी सभी मिल्क में विटामिन डी की बहुत ही ज़्यादा कमी होती है। बाकी विटामिन्स और मिनरल्स बहुत अच्छे से होते हैं। विटामिन डी की कमी होने के कारण विटामिन डी की डेफिशिएंसी होने का खतरा होता है। जो बच्चे सर्दी के समय जन्म लेते हैं या जहां पर सनलाइट अवेलेबल नहीं होता, उनमें ये डेफिशिएंसी ज़्यादा होती है, क्योंकि सनलाइट जब बच्चे को मिलती है तो उनमें विटामिन डी की जो कमी है वो पूरी होती रहती है। अगर बच्चे में विटामिन डी की डेफिशिएंसी हो जाती है तो बच्चे के बोन्स की बनावट ख़राब हो जाएंगी, बच्चे के हाथ पैर टेढ़े हो जाएंगे, रिकेट्स जैसे बीमारी बच्चे को हो सकती है। इसके अलावा बच्चे के दांत देरी से निकल सकते हैं और बच्चे की इम्यूनिटी भी कम हो सकती है और भी प्रॉब्लम्स बच्चे को हो सकती है। अब बात करते हैं calciquick d3 ड्रॉप के बारे में, जिसे मोरेपेन लेबोरेटरीज लिमिटेड के द्वारा बनाया गया है। इसमें आपको विटामिन डी 800 I U मिल जाता है। I U एक यूनिट है जिसे इंटरनेशनल यूनिट कहते हैं। ये ड्रॉप 15 एम एल के पैकिंग में आता है, जिसका प्राइस 121 रुपीज़ है। आप इसे 0.5 एम एल दिन में एक बार बच्चे को दे सकते हैं। ये ड्रॉप आपको किसी भी मेडिकल स्टोर में मिल जाएगा। Vitamin D new born baby को हमेशा रिकमेंड किया जाता है डॉक्टर्स के द्वारा, क्योंकि विटामिन डी बच्चे को ओवरऑल डेवलपमेंट के लिए, बच्चों के हेल्थ के लिए, बोन्स के लिए, टीथ के लिए और इम्यून को बूस्ट करने के लिए भी विटामिन डी बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी होता है। बच्चों के केस में कोई भी मेडिसिन देने से पहले डॉक्टर से कंसल्ट जरूर करें, क्योंकि डॉक्टर्स बच्चे का हेल्थ कंडीशन को जांच कर सही डोज सजेस्ट करेंगे और ये भी बताएंगे कि कब तक ये ड्रॉप बच्चे को देना चाहिए। थैंक यू फ्रेंड्स वीडियो को एंड तक देखने के लिए। आई होप आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी करें। थैंक यू फ्रेंड्स, अब मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।